कार्तिक आर्यन अपनी फिलम भूल भूलया टू की रिलिज के बाद से खबरों में बने हुए हैं उनकी फिलम सिनेमा घरों के साथ बोक्स ओफिस पर भी धमाल मचा रही है हाल ही में फिलम फियर मैक जिन को दिये एक इंटर्यू में उन्होंने शादी प्यार के बारे में बात की शादी के सवाल पर कार्तिक आर्यन ने कहा मैं शादी के बवित्र पंदन में विश्वास करता हूँ लेकिन अभी मैंने अपने काम से शादी की है फिलहाल मैं इसी पर अपना फोकस रखना चाहता हूँ मेरे लिए शादी, प्यार, विश्वास और कमिटमेंट है लेकिन इन सब को मैं अभी अपने काम पर फोकस करने पर लगा रहा हूँ मुझे खुशी है कि मुझे मेरे काम से वही विश्वास और प्यार वापस मिल रहा है प्यार पर बात करते हुए एक्टर ने कहा प्यार एक सुन्दर सुद्ध और पर्सनल फीलिंग है और मैं दिल से बहुत रोमांटिक हूँ मैं अपनी फैमिली और फैंस से प्यार पाकर बहुत खुश हूँ इंडस्ट्री में मोस्ट ऐलिजिबल बैचलर होने का कोई प्रेशर है इस पर कार्टिक ने कहा उस पर क्या प्रेशर है तठ्थे यह है कि मैं कुमारा हूँ इसका मतलब यह नहीं है कि मुझ पर कोई दवाव नहीं है अभी मेरा फोकस सिर्फ अपने काम पर है मैं इसमें ही फोकस रखने की प्लानिक कर रहा हूँ एक्टर के वर्क फ्रंट की बात करें तो भूल गुलिया के बाद उनकी अपकमिंग फिलम सह जादा है यह साउथ फिलम अला वैकुंट पुरा मुलो की हिंदी रिमेक है इसमें उनके साथ कृती सैनन लीड रोल में नजर आएंगे